हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाली हूँ छोटे छोटे बच्चों को कैसे आप Table करवा सकते हैं, यानी कि आप बच्चों को किस तरीके से Table कराएं कि बच्चे डरे ना। जैसे कि स्टार्टिंग में बच्चे Table लिखना शुरू ही कर रहे होते हैं तो वो थोड़ी सी कंफ्यूज हो जाते हैं और पता नहीं क्या क्या लिख देते हैं। मैंने पर्सनल एक्सपीरियंस है मेरा, अगर मैं बोर्ड पे भी सही लिखा रही होती हूँ ना तो beginners जो होते हैं ना, जो बच्चे सीख रहे होते हैं, वो पता नहीं क्या क्या लिख देते हैं। क्यों? क्योंकि हम उन्हें कंसेप्ट क्लियर ही नहीं कराते। हमें उन्हें इस तरीके से बताना होता है कि उन्हें इतना इजी लगे कि ना वो डरें, ना वो कंफ्यूज हों और ना वो मिस्टेक्स करें। तो चलिए मैं आज इस वीडियो में इसी बारे में बात करने वाली हूँ कि आप बच्चों को किस तरीके से बता सकते हैं Table लिखना। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं टू का Table. बच्चे को टू का Table सिखा रहे हैं आप, आपने इस तरीके से नहीं करना है two into one is equal to two, ऐसे आप भी नहीं लिखेंगे। आपको बच्चे से कहना है पहले हम इसे टू को टेन टाइम्स लिख लेंगे। ऑलरेडी बच्चे को काउंटिंग आती है तो बच्चा इजीली कर लेता है। ओके, तो यहाँ पे फिर कहिए ये इंटू है और ये इक्वल टू है, ये दोनों चीज़ आप उन्हें क्लियर करवा दीजिए पहले। तो उसके बाद आप बच्चे से बोलिए कि अब आप यहाँ पे इंटू का साइन लगाइए, कितने टाइम्स, टेन टाइम्स। ओके, उसके बाद आप लिख दीजिए वन टू टेन। इजीली बच्चे लिखेंगे क्योंकि बच्चों को आती है ऑलरेडी। ठीक है, उसके बाद आप कहिए इक्वल टू का साइन लगाइए टेन टाइम्स। आप बच्चे को क्लियर हो जाएगा कि सब कुछ हमें कितने टाइम्स करना है, टेन टाइम्स। जो वो गड़बड़ होती है ना कि यहाँ से बच्चा यहाँ पहुँच जाता है, टू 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 ना जाने कितनी बार लिख देते हैं, वो नहीं करेंगे। ठीक है, क्योंकि उन्हें टेन का कंसेप्ट क्लियर हो गया है। तो उसके बाद आपकी बारी आती है टू वन ज़ार, क्या आएगा बच्चों, टू। आप इस तरीके से कहेंगे। ओके, तो इनका जो कंसेप्ट है ना वो क्लियर हो जाएगा। वैसे ही मैंने यहाँ पे दो एग्जांपल्स ले लिए हैं ताकि बच्चा अगर कोई इस वीडियो को देखे तो उन्हें भी समझ में आ जाए। देखिए, थ्री को मैंने कितने बार लिखा है, टेन टाइम्स मैंने यहाँ पे थ्री लिखा है। ओके, टेन टाइम्स मैंने इंटू लिखा है, वन टू टेन लिखे हैं, टेन टाइम्स मैंने इक्वल टू का साइन लगाया है और उसके बाद मैंने स्टार्ट किया है three one jar three, three to jar six. इस तरीके से आप बच्चों को बताएंगे तो बच्चे को डेफिनेटली आ जाएगा, उन्हें इजी लगेगा। ओके, तो ये थी छोटे-छोटे बच्चों के लिए Table लिखने की एक छोटी-छोटी सी Trick, क्योंकि बच्चों को आप जितना इजी हो सके ना उतना इजी वे पे बताएं। ठीक है, ये ज़्यादा अच्छा रहता है। ओके, इससे कन्फ्यूज़न भी नहीं होते बच्चों को। तो आपको टू का Table मैंने बताया, थ्री का बताया, ऐसे ही आप सारे Table बच्चों को बता सकते हैं। ठीक है, तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा बताना ना भूलें, कमेंट बॉक्स पे कमेंट भी डालिएगा और वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो। और पिछली वीडियोस के सारे लिंक मैंने ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डाले हुए हैं, आप उन्हें भी देख सकते हैं। प्री प्राइमरी के जितने भी वीडियोस अभी तक मैं बना चुकी हूँ सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, thank you.